तो हेलो दोस्तो स्वागत आप सभी का आपके अपने यूटूब सैनल चिलरेने जुगे संटु एमपर और दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं दो अंका गुना और वह भी बहुत आसान तरीकों से तो दोस्तो आप इस वीडियो को सुरूशले करन तक जरूर से देखिएगा जिससे कि आपको आसान तरीकों से समझ में आएगा और आप कोई भी गलती नहीं करेंगे तो चलिए दोस्तो इस वीडियो को भी नटाइम वेश्ट किये पड़ापट से करते हैं इस्टार्ट तो दोस्तो आजम सीखेंगे दो आंग का गुणा जिसको इंगलिस में कहते हैं टो डिजिट मल्टिप्लाई और दोस्तो यह आमारा गुणी का चिन तो दोस्तो चलिए अपने पहले एकोशन की तरफ चलते हैं तो दोस्तो यहां परह में 43 को 2 से गुणा करना है तो दोस्तो तो गुना करने से पहले मैं आप लोगों को बता दू कि गुना को कभी भी राइट से करना से जिये दोस्तो राइट से हमारा पहला क्या है तीन और इसके नीचे क्या है दो तो हम क्या करेंगे सबसे पहले तीन को दो से गुना करेंगे तो अब यहाँ पर बात आ जाती है कि ग ना ची तो दोस्तों तीन के पहाड़े दो बार पढ़ने पर क्या है ची यानि कि दोस्तों हमने तीन को दो से गुणा किया तो क्या है ची तो हम क्या करेंगे यहां पे छे को लिख देंगे अब दोस्तों तीन के बाद क्या है चार तो दोस्तों हम उसी तरीके से चार को दो से गुना करेंगे तो गुना करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा चार के पहारे दो बार पढ़ने पढ़ेंगे तो चलिए दोस्तो हम चार के पहारे दो बार पढ़ते हैं चार इकम चार, चार दोना आट तो दोस्तो चार के पहाड़े दो बार पढ़ने पर क्या आया? आट तो हम क्या करेंगे? यहाँ पर आट को लिख देंगे और दोस्तो यही हो जाएगा हमारा बहुत यासान तरीकों से एंसर तो दोस्तो हैना यह वह ज़िदा असान चली दोस्तो इसको भी बनाते हैं जिसकी मंदद से आपको और भी अच्छे से समझ में और आपको इवीगल तीन आ करें तो दोस्तो यहाँ पर हमें 32 को 3 से गुना करना है तो दोस्तो राइट से आमारा पहला है 2 और इसके नीचे क्या है 3 तो हम क्या करेंगे सबसे पहले 2 को 3 से गुना करेंगे तो गुना करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा 2 के पहारे 3 वार पड़ने पड़ेंगे तो चलिए दोस्तों हम दो के पहारे तीन वार पढ़ते हैं दो इकम दो, दो दोना चार, दो तिया छे दोस्तों दो के पहारे तीन वार पढ़ने पर क्या आया? छे, यानि कि दोस्तों हमने दो को तीन से गुना किया तो क्या आया? छे तो हम क्या करेंगे यहां पे छे को लिख देंगे अब दोस्तो इसके बाद क्या है तीन तो दोस्तो हम उसी तरीके से तीन को तीन से गुना करेंगे तो गुना करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा तीन के पहारे तीन बार पड़ने पड़ेंगे तो चली दोस्तों हम तीन के पहाड़े तीन बार पढ़ते हैं तीन इकम तीन, तीन दोना छे, तीन तिया नौ तो दोस्तों तीन के पहाड़े तीन बार बढ़ने पढ़ने पढ़ते हैं नौ यानि कि दोस्तों हमने तीन को तीन से गुना किया तो क्या है नौ तो हम क्या करेंगे यहाँ बेनों को लिख देंगे और दोस्तो ये भी हो जाएगा हमारा पहुत यासान तरीकों से एंसर छली दोस्तों मुझे तरीके से इस वाले कोशन को भी बनाते हैं तो दोस्तों यहाँ पर हमें 21 को 4 से गुना करना है तो दोस्तों राइट से हमारा पहला आंग क्या है एक और इसके नीचे क्या है चार तो हम क्या करेंगे सबसे पहले एक को 4 से गुना करेंगे तो गुना करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा एक के पहारे 4 बार पड़ने पड़ेंगे तो इसलिए दोस्तों हम एक के पहाड़े चार बार पढ़ते हैं एक ही कम एक, एक दो ना दो, एक तिया तीन, एक जो के चार तो दोस्तों एक के पहाड़े चार बार पढ़ने पर क्या है चार यानि कि दोस्तों हमने एक को चार से गुना किया तो क्या है चार तो हम क्या करेंगे यहां पे चार को लिख देंगे अब दोस्तो इसके बाद क्या है दो तो दोस्तो हम उसी तरीके से दो को चार से गुना करेंगे तो गुना करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा दो के पहारे चार बार पड़ने पड़ेंगे तो चले दोस्तो हम दो के पहाड़े चार बार पढ़ते हैं दो इकम दो, दो दोना चार, दो तिया चे, दो चो के आठ तो दोस्तो दो के पहाड़े चार बार पढ़ने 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 पढ़ क्या आठ तो हम क्या करेंगे यहां पे आठ को लिखतेंगे यह उजाएगा हमारा बहुत असान तरीकों से एंसर तो दोस्तों है ना है वो ज़तासान तो दोस्तों इस वाले कोशन को आप ध्यान से देखिएगा क्योंकि इस वाले कोशन में बहुत सारे स्टुडेंट्स जो हैं वो गलती कर देते हैं यहां पर हमें 34 को 0 से गुना करना है तो कही बच्चे कहेंगे कि 34 को 0 से गुना करने पर 34 सी आएगा लेकिन मैं यह कहता हूँ कि यह गलत है क्योंकि अगर आप किसी भी संक्या को 0 से गुना करते हैं तो उसका एंसर भी 0 आता है जैसे कि हम 4 को 0 से गुना करेंगे तो क्या हैगा 0 तो हम क्या करेंगे यहाँ पे 0 को लिख देंगे अब दोस्तो इसके बाद क्या है 3 तो दोस्तो हम उसी तरीके से 3 को 0 से गुना करेंगे तो क्या हैगा 0 तो दोस्तो हम यहाँ पे 0 को लिख देंगे यानि कि दोस्तो अगर हम 34 को 0 से गुना करते हैं तो उसका answer आता है हमारा 0 यानि कि अगर हम किसी बढ़े शंक्या को अगर हम 0 से गुना करते हैं तो उसका answer आता है 0 जैसा कि आप से कोई पूछ देता है कि आपके call डाइलर में जितने भी नमबर हैं उनको गुना करके मुझे बताओ तो दोस्तो एक से लेकर 0 तक के नमबर होते हैं तो हम क्या करेंगे एक से लेकर 9 तक के नमबर को हम गुना कर लेंगे ठीके उसके बाद अगर हम 0 से गुना करते हैं तो हमारा इंसर आता है 0 यानि कि दोस्तो अगर हम आपने call डाइलर के सभी संख्याओ को आपस में गुना करेंगे तो हमारा लास्ट में जाकर इंसर आजाएगा 0 यानि कि दोस्तो हेना यह पूछ दा मज़िदार अई होब दोस्तो यह वीडियो आपको बहुत जीदा पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक किजिएगा चैनल को सब्सकाइब किजिएगा मिलते हैं एक ओने वीडियो में एक ओने टोपिक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद